नंबर देखिए दिया है यहाँ पे कि यदि यह एपी में है तो हमें one by A one by B one by C AP में है, यह दिखाना है, है ना। यदि A plus A plus B plus C not equal to zero. चलिए हम लोग इसको बनाते हैं, ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं, इससे कोई खास मतलब नहीं है। चलिए देखते हैं इसको। यहाँ पे चूंकि आपके पास दिया हुआ है कि b plus c minus a बटा ए और c plus a minus b बटा b और a plus b minus c बटा c A P में है, ए पी में दिया है ना जी। चलिए तो यह ए पी में है तो अगर हम यहाँ लिखे हैं दो घटाने पर या दो जोड़ने पर, दो घटाने नहीं दो जोड़ने पर, टू जोड़ने पर। अब आप सोचोगे सर टू क्यों जोड़े, अभी आपको पता चल जाएगा। दो जोड़ने पर तो क्या होगा, b plus c minus a बटा ए प्लस में दो, c plus a minus b बटा बी प्लस में दो, a plus b minus c बटा सी और प्लस में दो। ए पी में है यह भी ए पी में है। क्लियर है। अब यहाँ एलसीएम ले लो और सॉल्व करो। एलसीएम लोगे ए, यहाँ होगा b plus c minus a plus का two A, c plus a minus b plus का टू बी बटा में बी। यहाँ पे सी एलसीएम होगा a plus b minus c plus two C, A P में है, ए पी में है। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ देखो हर एक जगह देखो क्या होगा, यहाँ पे a plus b plus c हो जाएगा बटा ए, यहाँ पे a plus b plus c यहाँ भी आ जाएगा बटा में बी, और यहाँ भी a plus b plus c और बटा में सी, ए पी में है, ए पी में है। तो यहाँ क्या करेंगे, a plus b plus c से भाग दे देंगे, से भाग देने पर a plus b plus c से भाग देने पर, तो भाग देते ही देखो यह हट जाएगा, यह हट जाएगा, यह हट जाएगा, आ जाएगा आपका one by A, one by B और one by C A P में है। यही ना हमें साबित करना था। तो देखो तो कितना आसानी से हो गया। चलिए अगला।